हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे होंगे। आज है 29 जुलाई और 29 जुलाई साल 2024 के haryana current affair इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। आइए हमारे आज के इस वैल्यूबल से सेशन की शुरुआत करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों के लिए जो लास्ट सेशन में मैंने क्वेश्चन पूछा था उसका ठीक जवाब दूं उससे पहले अगर आप लोग हरियाणा सीटी मेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो इस बैच को ले लीजिएगा। बहुत जल्द आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा जिसमें एग्ज़ाम होने का होगा। उससे पहले आप सोचिए मत ज़्यादा, इस बैच को लेके अच्छे से अपने प्रिपरेशन जो है ना वो कंप्लीट कर लीजिएगा। प्यारे दोस्तों, कल आपसे सवाल पूछा था, वो था कि गुरुग्राम में एक माता शीतला देवी का मंदिर है, वो महाराज भरतपुर के द्वारा बनवाया गया था 1650 में। ये याद रखना, ऑप्शन नंबर सी इसका परफेक्ट रहेगा। अच्छा, अभी हाल ही में कल के दिन वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे जो है ना वो सेलिब्रेट किया गया था। इसका थीम था it's time for action. Hepatitis B का टीकाकरण उपचार और हेपेटाइटिस सी काला पीलिया इनका उपचार संभव है। हेपेटाइटिस का इलाज न होने पर लीवर का कैंसर है वो हो सकता है। हरियाणा का जो स्वास्थ्य विभाग है उनकी तरफ से जो है ना ये गाइडलाइन जारी की गई है। हेपेटाइटिस एक्चुअली काला पीलिया है, इसके बचाव के तरीके क्या होते हैं? खून और खून जो रक्त उत्पादों का जो उत्पादन उत्पादों का जो उपयोग केवल लाइसेंस प्राप्त रक्त बैंक से ही करे। जैसे मान लेते हैं कई बार क्या होता है कि हम खून ले लिया करते हैं, गड़बड़ वही कर जाता है कि लाइसेंस मिला हुआ हो जिस ब्लड बैंक को वहीं से ही ब्लड लेना चाहिए इमरजेंसी में भी। सुई तथा रेजर ब्लेड इत्यादि साझा ना करे, ये एक बहुत बड़ी बात है। जब हम लोग नाई के पास में जाते हैं ना तो वो जो ब्लेड है ना उसको अच्छे से, हालांकि आजकल खैर करते हैं पर फिर भी अगर आपको लगे कि वो चूक कर रहा है तो प्लीज़ देख लेना। मतलब वो नया ब्लेड जब रेजर में देखते हो ना आप लोग, ब्लेड हटाते हैं फिर नया ब्लेड लगाने से पहले उसको थोड़ा धो लेते हैं, वॉश करते हैं, उसके बाद में नया ब्लेड लगाना चाहिए। अगर ऐसा वो नहीं कर रहा है धो के या डिटॉल से या कुछ इस तरीके से, आप टोक सकते हैं। आपकी हेल्थ आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है, वहाँ शर्म करने की ज़रूरत नहीं है। नीडल वगैरह भी आपके पास में प्रॉपर, मतलब कभी इंजेक्शन वगैरह या कोई वैक्सीनेशन का टाइम हो तो इसका भी खास ख्याल रखना चाहिए। सेक्सुअल इंटरकोर्स के टाइम पे भी थोड़ा खास ख्याल रखें आप, प्रोटेक्टेड सेक्स का आ, जो है ना उस पर खास फोकस करें। आप मैरिड पर्सन हैं तो आप इस बात पे खास ख्याल रख सकते हैं। गर्भवती महिलाएं हैं, हेपेटाइटिस बी की जांच करवाएं और के साथ साथ जो है ना बच्चे का जन्म होने के उपरांत तुरंत हेपेटाइटिस बी यानी कि काला पीलिया इसका टीका ज़रूर लगवाएं। सो, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो कर रही है। चाइना के बाद में दुनिया का दूसरा देश बनने जा रहा है इंडिया, जिसमें हेपेटाइटिस की वजह से ही बहुत ज़्यादा होती जा रही है, ठीक है। और 2030 तक जो है ना हरियाणा को हेपेटाइटिस मुक्त करने का टारगेट रखा गया है। तो ये सवाल मैंने अलग से नहीं बनाया, लेकिन पेपर में आ सकता है कि हेपेटाइटिस फ्री करना हरियाणा का टारगेट क्या रखा गया है, तो 2030 का है, ये याद रख लेना आप लोग, ठीक है।
अभी मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना, ये तो खैर आप लोगों को पता ही है कि 60 साल से ज़्यादा उम्र के आयु के जो बुजुर्ग हैं वो निःशुल्क तीर्थ यात्रा करवा रही है हरियाणा सरकार। उनको एक लाख अस्सी हज़ार से कम वाले वार्षिक आय वाले परिवारों के लिए इस योजना में उनको शामिल किया जाता है। हाल ही में किसने ओलंपिक में कांस्य पदक जीता है? भैया बहुत ज़्यादा अच्छा सवाल है, चेहरे पे मुस्कुराहट देने वाला सवाल है। आ, 2016 का समय मुझे याद आ गया। 2016 के अंदर रियो ओलंपिक की बात थी, तब एक हरियाणा के रोहतक जिले की एक लड़की है, रोहतक की मोखरा गांव की जो है ना रहने वाली एक लड़की साक्षी मलिक है, उन्होंने देश को पहला पदक दिलाया था। और ये देश को पहला पदक दिलाने वाली, कांस्य पदक दिलाने वाली मनु भाकर है हरियाणा के झज्जर की। एक पॉइंट से चूक गई, वरना इनको सिल्वर मेडल मिलता। खैर आप ये बिल्कुल मत समझिएगा कि जिनको कांस्य पदक मिला है तो वो बहुत कम कुछ होगा, दुनिया में तीसरे नंबर पे आने वाली बात है ये, तो कोई छोटी बात नहीं है। ये टेन मीटर महिला एयर पिस्टल में कांस्य पदक जीता है, देश के लिए पहला पदक जीतने पर इनको बहुत बहुत बधाई। टेन मीटर इवेंट के अंदर जो है ना इन्होंने ये पदक जीता है ये। अच्छा, हरियाणा में कोई लेके आता है गोल्ड ओलंपिक में तो उनको कितने पैसे मिलते हैं? छः करोड़ मिलते हैं। ब्रॉन्ज पे कितने मिलते हैं? ब्रॉन्ज पे मिलते हैं ढाई करोड़ और सिल्वर पे मिलते हैं चार करोड़ मिलते हैं। पार्टिसिपेटिंग प्लेयर्स को मिलते हैं पंद्रह लाख मिलते हैं इनको। तो मतलब मनु भाकर के ढाई करोड़ तो सिक्योर हो गए, प्लस में गवर्नमेंट जॉब भी सिक्योर हो चुकी है हरियाणा की तरफ से। मनु भाकर ने women's ten metre air pistol में ये मेडल जीता है, ठीक है। एक पॉइंट पॉइंट वन से जो है ना केवल चूक गई थी, ये पूरा पॉइंट भी नहीं, पॉइंट वन से चूकी है बल्कि सिल्वर मेडल से ये, ठीक है। हरियाणा के कहाँ के रहने वाले सर? हरियाणा के झज्जर जिले का गांव कौन सा है? गोरिया गांव की रहने वाली है ये। बारह साल बाद शूटिंग में भारत को कोई मेडल मिला है ये। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कॉल पर मनु भाकर को जो उनकी सफलता के लिए बधाई दी है। हाल ही में प्रधानमंत्री जी ने रेडियो कार्यक्रम मन की बात में हरियाणा के किस जिले की 250 से ज़्यादा अधिक बहनों के जीवन में समृद्धि आने की इसी की प्रसंग पे जो है ना वर्णन किया है। तो ये है हरियाणा का रोहतक का लाखन माजरा में चल रहे उन्नति सेल्फ हेल्प ग्रुप की सदस्य ममता कुमारी और उनकी टीम, उनका जिक्र किया है अभी रिसेंटली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने मन की बात कार्यक्रम में। 2016 में इन्होंने जो है ना ये एक कार्यक्रम स्टार्ट किया था। छोटी मोटी दुकानों के माध्यम से गुजारा करने वाले हथकरघा उद्योग से जुड़ी महिलाओं ने स्वयं सहायता समूह के माध्यम से उन्नति की गाथा लिखी है और 250 से ज़्यादा महिलाएं एक साथ काम करती है। यहाँ मन की बात में अब बात रंगों की, ऐसे रंगों की जिन्होंने हरियाणा के रोहतक जिले की 250 से ज़्यादा महिलाओं के जीवन में समृद्धि के रंग भर दिए हैं। हथकरघा उद्योग से जुड़ी ये महिलाएं पहले छोटी छोटी दुकानें और छोटे मोटे काम <clears throat> कर गुजारा किया करती थी। हर किसी में आगे बढ़ने की इच्छा होती ही तो होती ही है और इसी के चलते हुए उन्नति सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ने का फैसला सभी महिलाओं ने किया। इस ग्रुप से जुड़ के उन्होंने जो है ना ब्लॉक प्रिंटिंग, रंगाई में ट्रेनिंग जो है ना इनको हासिल किया। कपड़ों पर रंगों का जादू बिखेरने वाली ये महिलाएं आज लाखों रुपए कमा रही है। इनकी मतलब ये सेम स्टेटमेंट थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की। तो इस तरीके से जो है ना ये कपड़ों पे छापे वगैरह हस्त हथकरघा है, सब कुछ मतलब हाथों से ही बनाते हैं। इनका मार्केट रेट भी काफ़ी अच्छा होता है, इनकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। ये बात आपको पढ़ के शायद थोड़ा ज़माना याद आ गया होगा। अगर आपने मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ी है ना तो ये हमारे भारत में पहले होता था, अंग्रेज़ों के टाइम पे ये सब चीज़ें चलती थी। पर अंग्रेज़ों ने क्या किया, अंग्रेज़ों ने यहाँ से सारा रॉ मटेरियल लिया, विदेशों में लेके गए, मशीनों से सिंथेटिक डाई का यूज़ किया। स्टार्टिंग में नील की खेती पे जोर देते थे, बाद में सिंथेटिक डाई, ये कलर्स आए, कलर्स के को फिर वहाँ से कपड़े बना के वापस भारत में ला के बेचने स्टार्ट किए। और एक्चुअली वो दिखने में सुंदर ज़्यादा होते थे लेकिन मजबूत नहीं होते थे। और फिर भारत में इसी के चलते हुए आपको पता है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट वगैरह सहयोग आंदोलन वगैरह स्टार्ट हुए थे, बहिष्कार वगैरह किया गया था। लेकिन उसके बाद में फिर आपको पता है कि विदेशी माल बहुत तेज़ी से बढ़ने लग गया था। लेकिन वो दौर अब दोबारा स्टार्ट हो रहा है कि जब स्वदेशी माल या ऐसे हथकरघा उद्योग जो है ना वो आगे जा रहे हैं। वाकई एक बड़ी अप्रिशिएशन वाली बात है ये। हरियाणा में पहली जो है ना ये हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग है। ममता ने बताया कि हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग की पूरे हरियाणा में उन्होंने शुरुआत की है। उनतीस सेल्फ हेल्प ग्रुप का इकलौता है जो कि हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग करता है। यह शैली राजस्थान में भी है। इस, इस तरह सामान्य कपड़े को लिया जाता है, उस पर हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग के माध्यम से छापा या डिज़ाइन ऐड करते हैं। ये संगठन से जुड़ी महिलाएं प्रति माह आठ से दस हज़ार रुपये आसानी से कमा लेती है। वहीं संगठन प्रति माह छः से सात लाख रुपए का सामान जो है ना बेचता है। मतलब पूरा ग्रुप जो है ना लगभग छः से सात लाख रुपए का टोटल जो है ना इनकम करता है, हर महीने करता है ये। हरियाणा कुछ क्वेश्चन आपके लिए रिवीजन के लिए। हरियाणा जल संसाधन प्राधिकरण के आंकड़ों के मुताबिक हरियाणा में भूजल स्तर कितने फीट पहुंच गया है? तो हरियाणा में भूजल स्तर बहत्तर पॉइंट चार सात फीट नीचे पहुंचा है। हरियाणा में किस जिले में 20 एकड़ में अंतर्राष्ट्रीय ध्यान केंद्र बनाने की योजना है? ये कुरुक्षेत्र के अंदर बनेगा। नीरज चोपड़ा ने पाओ नूरमी गेम्स में कौन सा पदक जीता? तो नीरज चोपड़ा ने पाओ नूरमी गेम्स में गोल्ड मेडल जीता है। हरियाणा पुलिस ने साइबर अपराध में संलिप्त मोबाइल नंबरों को ब्लॉक करने में देश भर में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो ये पहला स्थान प्राप्त किया है। कौन हरियाणवी मिक्स मार्शल आर्ट्स में शामिल होने वाले पहले भारतीय पुरुष बने हैं? ये बने हैं संग्राम सिंह बने हैं। हरियाणा सरकार ने सरकारी विभागों से संबंधित आम जनता की समस्याएं दूर करने के लिए किसका गठन किया? यह गठन किया समाधान प्रकोष्ठ का किया है। मोदी सरकार 3.0 में हरियाणा के किस सांसद को ऊर्जा और शहरी विकास मंत्रालय मिला? हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी को मिला।
और किस सांसद को सहकारिता मंत्रालय मिला? ये कृष्ण पाल गुर्जर को मिला। अच्छा, मोदी कैबिनेट में कौन किस कौन कौन क्या है इसको भी देख लेते हैं हम लोग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के पास में ही जो है ना public and grievance and pensions department है, एटॉमिक एनर्जी वाला डिपार्टमेंट भी इनके पास में, इसके अलावा और स्पेस डिपार्टमेंट भी है। इसके अलावा और कोई इंपॉर्टेंट पॉलिसीज और जो डिपार्टमेंट किसी मिनिस्टर को अलोकेट नहीं किए गए वो भी नरेंद्र मोदी जी के पास में है। हमारे भारत के रक्षा मंत्री अभी राजनाथ सिंह जी है। हमारे भारत के गृह मंत्री जो है ना वो अमित शाह जी है। हमारे भारत के road transport department Nitin Jairam Gadkari ji देख रहे हैं। हेल्थ मिनिस्टर हमारे और जो chemical and fertilisers department Jagat Prakash Nadda या जेपी नड्डा जी है वो देख रहे हैं। एग्रीकल्चर किसान मंत्री हमारे भारत के शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं ये। फाइनेंस मिनिस्टर हमारे निर्मला सीतारमण जी है। एक्सटर्नल अफेयर को देख रहे हैं S Jaishankar. Power ministry and housing urban affair Manohar Lal ji देख रहे हैं। Heavy industry and ministry of steel देख रहे हैं H D Kumaraswamy. And commerce ministry of commerce and industry को देख रहे हैं Piyush Goyal. And ministry of education देख रहे हैं धर्मेंद्र प्रधान। एमएसएमई डिपार्टमेंट है जीतन राम मांझी के पास में, ये बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं वैसे। इसके बाद में जो आता है मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज है ललन ललन सिंह के पास में है। पोर्ट एंड शिपिंग वाला डिपार्टमेंट सर्बानंद सोनोवाल के पास में है, ये भी आसाम के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं। Social justice department Virendra Kumar के पास में है। मिनिस्ट्री ऑफ एविएशन नागरिक उड्डयन डिपार्टमेंट है वो किसके पास में है? वो है मोहन नायडू के पास में है। इसके बाद में कंज्यूमर अफेयर वाला डिपार्टमेंट जो है ना वो किसके पास में? प्रहलाद जोशी के पास में। ट्राइबल अफेयर है जुएल ओराम के पास। टेक्सटाइल डिपार्टमेंट गिरिराज सिंह के पास में। इंफॉर्मेशन मिटी डिपार्टमेंट इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाला डिपार्टमेंट अश्विनी वैष्णव। और मिनिस्ट्री ऑफ जो development and north Asian region है ये ज्योतिरादित्य सिंधिया के पास में। इसके अलावा जो ना ministry of environment and forest climate change वाला भूपेंद्र यादव। कल्चर डिपार्टमेंट जो है ना वो गजेंद्र सिंह शेखावत के पास में है। Ministry of women and child development है वो अनुपम अन्नपूर्णा देवी के पास में है। इसके अलावा पार्लियामेंट्री अफेयर्स जो है ना वो किरण रिजिजू के पास में है। Ministry of petroleum and natural gas है हरदीप पुरी के पास। Ministry of labour and empowerment वाला डिपार्टमेंट और यूथ अफेयर वाला मनसुख लाल मांडविया के पास। कोल मिनिस्ट्री है वो जी किशन रेड्डी के पास में है। मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग वाला चिराग पासवान के पास में और जल शक्ति वेरी इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट है सी आर पाटिल के पास में। तो ये वर्तमान में कौन क्या वाला टॉपिक एग्जाम में पूछा जाए तो आप लोग बता सकते हैं। चलो इसी के साथ में ये सेशन होता है समाप्त। आपके लिए सवाल है कि रोहतक में स्थित लाल मस्जिद को प्रसिद्ध व्यापारी हाजी आशिक अली द्वारा कब बनवाया गया था? बताना इसके बारे में विस्तार से। कल फिर हाजिर होता हूँ लेटेस्ट अपडेट के साथ में। तब तक अपना ख्याल रखना। सभी को राधे राधे।